Hello, good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बंगाल में द्वैध शासन के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको इलाहाबाद की संधि के बारे में बताया था और अब हम आपको इस वीडियो में द्वैध शासन के बारे में बताएंगे। तो बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किसने की थी, ठीक है। तो बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना वह है जो अंग्रेज अधिकारी था क्लाइव, उसने की थी। और मतलब दोहरा शासन क्या था, ठीक है। तो देखिएगा जो मुगल शासन पद्धति थी इसके अंतर्गत बंगाल सूबा था, इसके ये दो सा, दो शासन भागों, सॉरी मतलब जो मुगल शासन पद्धति थी इसके अंतर्गत बंगाल सूबा है, इसका शासन दो भागों में बंटा हुआ था। ये कौन कौन से शासन दो भाग थे, जैसे दीवानी शासन और निजामत, ठीक है। अब जो दीवानी शासन था इसके अंतर्गत कर वसूली और दीवानी न्याय का कार्य था, ठीक है। और निजामत में इसके अंतर्गत क्या था, शांति व्यवस्था है, बाह्य आक्रमण से रक्षा है और फौजदारी न्याय के कार्य थे, ठीक है। तो ये थे आपके दीवानी और निजामत, ठीक है। इसको बोलते थे दोहरा शासन। और मतलब कि भाई इन्हीं चीज़ों के बारे में मतलब बात क्या है कि जिन दिनों में मुगलों की केंद्रीय सत्ता प्रबल रही, बंगाल के सूबेदारों के पास निजामत के अधिकार ही थे, जबकि दीवानी शासन के लिए मुगल बादशाह अपनी तरफ से पृथक दीवान की नियुक्ति करता था। अब देखिएगा जब बंगाल का सूबेदार केंद्रीय सत्ता से स्वतंत्र हो गया तो उसने निजामत और दीवानी दोनों अधिकार ग्रहण कर लिए। फिर भी जो सैद्धांतिक तौर पर दीवानी के अधिकार हैं वह अब भी मुगल बादशाह के नाम पर ही मतलब होते थे। मीरजाफर की मृत्यु के बाद उसका जो पुत्र था नजमुद्दौला, उसको बंगाल का नवाब बनाया जाता है और कंपनी ने शिशु नवाब पर एक नई संधि थोप दी, जिसके अनुसार कंपनी ने जो तिरपन लाख रुपए व्यवस्था के लिए आवश्यक सेना रखने की अनुमति दी थी। सॉरी, तिरपन लाख रुपए वार्षिक के बदले में निजामत के अधिकार प्राप्त कर लिए। अब नवाब को केवल शांति व्यवस्था के लिए आवश्यक सेना रखने की अनुमति दी गई। नवाब के अधिकारियों की नियुक्ति और नियंत्रण का अधिकार भी कंपनी ने अपने अधिकार में ले लिया। नवाब द्वारा निजामत के अधिकार त्यागना वस्तुतः बंगाल में ब्रिटिश शासन की स्थापना की दिशा में महत्वपूर्ण कदम था, ठीक है। तो देखिएगा जो मुगल बादशाह था उसकी तरफ से सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी भी कंपनी को मिल गई और मुगल बादशाह स्वयं इस समय दूसरों पर निर्भर था, परंतु सैद्धांतिक और वैधानिक तो दृष्टि से वह अब भी संपूर्ण मुगल साम्राज्य का अधिकारी था, ठीक है। अतः जो उसके आदेश थे उन अतः उसके आदेशों ने कंपनी के कार्यों को वैधानिकता का जामा मतलब वैधानिकता प्रदान की और बंगाल का नवाब कंपनी के हाथ में कठपुतली बना हुआ था। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कंपनी को बंगाल में निजामत और दीवानी दोनों अधिकार प्राप्त हो गए और शासन के जो ये दो भाग थे इनको जब दो अलग अलग शक्तियों को सौंप दिया गया तो उसे ही दोहरा शासन कहा गया था और ये व्यवस्था क्लाइव के काल में हुई थी, ठीक है। तो मैंने मतलब शॉर्ट रूप में आपको बताया कि भाई बंगाल में जो द्वैत शासन था वह क्या था, ठीक है। और मतलब अब हम इसी चीज़ को आपको अच्छे से आगे वीडियो में भी बताएंगे। तो देखिएगा इलाहाबाद की संधि, तो हमने आपको पहले बताया था कि जो इलाहाबाद की संधि है ये अंग्रेजों और आपका शुजाउद्दौला और इलाहाबाद से, सॉरी ये आपका जो था, देखो जैसे कि अंग्रेज और सुजा शुजाउद्दौला और शाह आलम द्वितीय, इनके मध्य ये संधि हुई थी, ठीक है। इसके बाद क्या होता है कि अंग्रेजों को 26 लाख रुपए वार्षिक देने के बदले दीवानी का अधिकार और तिरपन लाख रुपए बंगाल के नवाब को देने पर निजामत का अधिकार प्राप्त हुआ। किसको? अंग्रेजों को। तो दीवानी और निजामत, हमने आपको बताया कि दीवानी शासन था, इसके अंतर्गत तो कर वसूली और दीवानी आ, मतलब न्याय का कार्य था, और निजामत था इसके अंतर्गत शांति व्यवस्था है, बाह्य आक्रमण से रक्षा है, फौजदारी न्याय के कार्य थे, ठीक है। दीवानी और निजामत दोनों अधिकार प्राप्त करने के बाद ही कंपनी कंपनी ने बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत की। द्वैध शासन का जनक लियो कार्टिस को माना जाता है, लेकिन बंगाल में कौन था? क्लाइव। द्वैध शासन की शुरुआत बंगाल में सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई। इसके अंतर्गत कंपनी ने दीवानी और निजामत के कार्यों का निष्पादन भारतीयों के माध्यम से किया, लेकिन वास्तविक शक्ति कंपनी के हाथों में होती थी, ठीक है। कंपनी और नवाब दोनों द्वारा की गई प्रशासन की व्यवस्था को ही बंगाल में द्वैध शासन कहा जाता था, जिसकी विशेषता थी उत्तरदायित्व रहित अधिकार और अधिकार रहित उत्तरदायित्व, ठीक है। तो जैसे कहने को तो वो काम किसका होगा? सम्राट का होगा, लेकिन उस काम को करेगा कौन? ब्रिटिश कंपनी करेगी, ताकि जो मुनाफा हो, जो आ, मतलब कर वगैरह हो, वो उनको मिल जाएंगे। किसको? कंपनी को। और सरदार जो नवाब है उसके हाथ में कुछ भी नहीं रहेगा। तो दिखा दिखावे के लिए तो सब कुछ राजा था, लेकिन जो काम होते थे किसके अनुसार होते थे, किसके इशारे पे होते थे, वो सारे काम होते थे ब्रिटिश कंपनी के इशारे पे, ठीक है।
शीघ्र ही बंगाल में द्वैध शासन के दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। समूचे बंगाल में अराजकता, अव्यवस्था और भ्रष्टाचार का माहौल बन गया। क्यों? क्योंकि यहाँ का जो राजा है वो तो समझता है लोगों की भावनाओं को, लेकिन जो अंग्रेज़ लोग हैं वो तो व्यापार करने के हिसाब से आए थे, तो वो यहाँ के लोगों की भावना को क्यों समझेंगे? उनको तो ज़्यादा से ज़्यादा कर चाहिए, चाहे किसी व्यक्ति के पास पैसा हो या नहीं हो। इससे क्या हुआ कि जो अराजकता थी, अव्यवस्था थी, भ्रष्टाचार था, ये सब कुछ माहौल यहाँ पे बन गया था। व्यापार और वाणिज्य का पतन होता है, व्यापारियों की स्थिति भिखारियों जैसी हो गई। समृद्ध और विकसित उद्योग विशेषतः रेशम और कपड़ा उद्योग नष्ट हो गए। किसान भयानक गरीबी के शिकार हो गए थे। क्लाइव ने अवध के नवाब शुजाउद्दौला से 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को इलाहाबाद की मतलब संधि की संधि की शर्तें देखिएगा। नवाब ने कंपनी की क्षतिपूर्ति के रूप में 50 लाख रुपए देने का वादा किया। अवध प्रांत से कड़ा और इलाहाबाद के जिले लेकर मुगल बादशाह को दे दिए गए। अंग्रेजों की संरक्षता में बनारस और गाजीपुर की जागीर राजा बलवंत सिंह को पैतृक जागीर के रूप में दे दी गई। शुजाउद्दौला को अवध वापस मिल गया और चुनार अंग्रेजों को सौंप दिया। नवाब को एक और संधि द्वारा यह वचन देना पड़ा कि अपनी सीमाओं की सुरक्षा के लिए वह अंग्रेजों से सैनिक सहायता लेने का पूरा सैन्य खर्च वहन करेगा। अवध के साथ संधि पर रेमजे में और जो कोई आ, मतलब राइटर है उन्होंने बोला कि अब से अवध के साथ मित्रता के संबंध रखना अंग्रेजों की स्थायी नीति बन गई, जो मराठों की बढ़ती हुई शक्ति के मार्ग में एक लाभदायक बाधा थी। ठीक है, फरवरी सत्रह सौ पैंसठ में क्लाइव ने बंगाल के नवाब नजमुद्दौला से संधि की, जिसकी शर्तें देखिएगा। बंगाल में प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति का अधिकार कंपनी को होगा, साथ ही नवाब की सेना को लगभग समाप्त कर दिया गया। बंगाल के नवाब के साथ संधि के बाद बंगाल में द्वैध शासन की शुरुआत हुई। अल्पायु नवाब ने मोहम्मद रजा खां को नायब सूबेदार नियुक्त किया। इस प्रकार कंपनी को मुगल सूबेदार द्वारा इलाहाबाद की संधि से बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी और बंगाल के नवाब के साथ संपन्न संधि से निजामत का अधिकार प्राप्त हो गया। द्वैध शासन के समय ही बंगाल में सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में भयंकर अकाल पड़ा, जिसमें करीब एक करोड़ लोग भूखमरी के कारण मृत्यु के शिकार हो गए। अकाल के इस भयानक दौर में कार्टियर बंगाल का गवर्नर था। ठीक है, द्वैध शासन के समय बंगाल से सत्रह सौ छियासठ सड़सठ के बीच जैसे कि दो करोड़ चौबीस लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ रुपये की वसूली हुई। इससे पूर्व यह वसूली मात्र अस्सी लाख थी। ठीक है, तो मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से क्या किया गया, आ, मतलब कर वसूल किया गया, जिससे लोगों में अकाल की सी व्यवस्था मतलब स्थिति आ गई थी। बेचारे भूखों मर रहे थे लोग, लेकिन अंग्रेजों की इसकी परवाह नहीं थी। लॉर्ड क्लाइव ने इंग्लैंड की संसद में द्वैध शासन के बारे में कहा कि मैं पूर्ण विश्वास के साथ कहता हूँ कि विश्व में कोई भी ऐसी सभ्य सरकार नहीं रही जो इतनी भ्रष्ट, विश्वासघाती और लोभी हो, जितना भी भारत में कंपनी की सरकार, जितना कि भारत में कंपनी की सरकार। ठीक है, क्लाइव ने खुद बंगाल की अव्यवस्था के बारे में कहा कि मैं केवल इतना ही कहूँगा कि अराजकता, अव्यवस्था, भ्रष्टाचार और शोषण का जैसा दृश्य बंगाल में था वैसा न तो किसी देश में देखा गया और न ही सुना गया। ऐसे अन्याय युक्त और लोभपूर्ण ढंग से इतने लाभ कभी प्राप्त नहीं किए गए। सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश ने बंगाल के नवाब मुबारक उद दौला के बारे में कहा कि वह बेताल या छाया पुरुष घास फूस का आदमी है। ठीक है, तो मतलब अंग्रेज़ों को भी पता था कि भाई हम इनको ज़्यादा से ज़्यादा मतलब वीक कर रहे हैं, कमज़ोर कर रहे हैं, वो इन चीज़ को मानते भी थे। अलग अलग लोगों ने अलग अलग बातें भी अपने वर्ड्स में कही हैं। तो ये था आपका बंगाल में द्वैध शासन। और मतलब आगे की वीडियो में हम, आगे के वीडियो में भी हम आपको इतिहास विषय से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण वीडियो दिखाएंगे। तो हम जो भी वीडियो बना रहे हैं वो सारे सिलेबस के अकॉर्डिंग आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, तो हमारे वीडियो को ध्यान से देखिएगा। बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।